ये देखवा, ये साबू दाना एकदम अलग-अलग है, एकदम दाने मोतियों की तरह घर रहा है, आप देख सकते हो कि बिल्कुल भी चिपकावा नहीं है, यही तो कुछ बात है, मैंने इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, हाँ, लेकिन ये बात तो है कि जब आप इस बात की, चलो, फिर शुरू करते हैं, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है, एक कप साबू दाना, अब इस एक कप साबू दाने की ट्रीक्मेंट ऐसे करनी है, कि आपने इसको लगभग दो से तीन बारी, हाँ, दो से तीन बारी अच्छे से दोना है, आप यह देखो, जब हम पहली बारी पानी डालेंगे, तो यह पानी बहुत वाइट हो जाएगा, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, कि एक से स्टार्ट निकालना है, या ऐसा कुछ करना है, क्योंकि साबू दाने का आप जितना दोगे, उधने बार पानी यह वाइट होगा जरूरूर। अभी ऐसा दो तीन बारी करने के बाद आप देख सकते हो कि यह है साबू दाना, मैं इसमें और पानी बहुत थोड़ा सा डालूगा, बहुत थोड़ा सा, तो इतना दोने के बाद नीचे पानी अपने आपी सेटल डाउन हो जुका है, है ना, आप यहाँ पर देख सकते हो, अब मैं थोड़ा सा और पानी डालूगा और इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दूगा, ज्यान रहे, मैंने इतना पानी नहीं डाला है कि यह उपर तक कवर करें, ना मैंने इतना पानी डाला है कि यह साबू दानी के ऊपर आदे, मैंने बस थोड़ा सा पानी डाला है, बहु साब उजाना खिचिडी बनाना तो बहुत असान है, आपको बेसिकली दो-तीन हरी मिर्चे चाहिए, दो टमाटर चाहिए, मुफली ली है मैंने आपर धनिया चाहिए होगा आपको और अधरक बस आप टमाटर को ऐसे एकदम रफली चॉप कर देना और जो अधरक और हरी साबुदाना कितना अलग अलग तो ही लेगन क्या है सच में पानी इब्जॉब कर चुका है, आप यह देखो कितना सौफ्ट है साबुदाना, है ना बहुत बढ़ी है, अब जब आप ऐसे बनाओगे तो साबुदाना अलग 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 बनेगा, अब आपको यह प्रूफ क करने के लिए कि साबुदाना अलग अलग बहुत राम से बनेगा, मैंने यहाँ पर नॉंसितिक पैन नहीं लिया है, मैंने आपर आलुविनियूम की कड़ाई लिया, इस कड़ाई में बनाओगा और आप देखना साबुदाना का रिजल्ट बहुत बढ़ी आए तो सबसे प और पकाने के बाद फड़ा फट्चे आप इसको निकालने लेना, अब ध्यान रहे, ग्यास एकदम आपको हाई फ्लेम पे चाहिए, एकदम हाई फ्लेम पे ही हम आगे कुपिंग करेंगे, ताकि जल्दी से चीजे पकेंगे, यहाँ पर शुरुबात में मैंने आप पर जीर तुमाटरों के रहे रहे हैंश between powiniti, फिर इंट फीर फंपाइल को फुटा करेंगे, अब यहां पर तन मातरों के साथ में नमक ने डालने वाला क्योंकि हमें टमाटरों का शुआ नहीं करना, हमें इनको ख़ड़ा ख़ड़ा ही, तो इहां पर थोड़ क् EMP harmakan कोडी दिर पकाने के बाद जब टमाटन हलके से नरम होने शुरू हो जाए फिर आप यहां पर उपलेवे आलू डाल देना और आलू को भी आप यहां पर अच्छे से बुन देना देखो कितनी फास्ट कोकिंग होई अब दो से दीन मिनट यानि की आलू को अच्छे से बुनने के बाद अब आपने यहां पर साबूत दाना डालना है साथ साथ आप थोड़ी से मसाले डाल दिना जैसे की काली मिर्च और मैंने यहां पर सेंदा नमंग डाल दिया है इसी में मलब एक मिनट और में आपने आपर डालनी है वो जो भुनी में मूफिली थे हमारी वह अपने आप डालनी है और सबसे इंपोर्टन चीज नीम्बू का रस आपने आप डालना है यह बहुत ज़रूरी है यह तो साबूत दाना चिपकने लग जाएगा और भी ज़्याद अब यही में नॉन स्टिक में मनाता ना साबूत दाना तो बिल्कुल अलग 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 रहे था अल्यूएनियम की कड़ाई है तो थोड़ा सा चिपकेगा हलका सा लेकिन तब भी काफी अलग अलग अब आपने आपर एंड में धनिया डालना है कटा हुआ और आपका साब इसको तराई जरू करें